Hello dosto, आज मैं ब्रेड से एक sweetdish बनाऊंगी जो कि बहुत ही इजी है और साथ ही टेस्टी भी है। और सबसे अच्छी बात, जिन चीज़ों की ज़रूरत है वो घर में होती ही है। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। तो सबसे पहले मैंने दूध की मलाई निकाल ली है और उसे निकाल के मैंने एक छन्नी में डाल ली है जिससे हम चाय छानते हैं। और उसे हम एक कटोरी के ऊपर रख लेंगे ताकि इसका जो एक्स्ट्रा दूध है वो नीचे आ जाए, इस तरह से। और अब हम चलते हैं आगे। उसमें हमने लिया है ब्रेड और ब्रेड के मैंने किनारे निकाल दी है और इसे मैं स्क्वायर शेप दे रही हूँ। आप चाहें तो ट्रायंगल शेप में भी काट सकते हैं। तो चलिए ब्रेड कट गया और हम चलते हैं गैस की तरफ। मैंने पैन रख दिया है और पैन में मैंने डाला है घी और घी को गर्म कर लिया है। और इस तरह से मैं ब्रेड डाल के उसे बिल्कुल गोल्डन क्रिस्प होते हुए मैं उसे फ्राई कर लूँगी। पलटते पलटते हुए हमें इसे अच्छे से फ्राई कर लेना है, बिल्कुल इस तरह से। तो चलिए सारे ब्रेड को मैं इसी तरह से फ्राई कर लेती हूँ। ब्रेड फ्राई हो चुका है और ये मलाई से दूध भी निकल चुका है और इसे मैं एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लूँगी। और इसमें डालूँगी आधे चम्मच से भी कम मैं चीनी, ताकि ब्रेड के बीच में मलाई फीकी ना लगे। और साथ ही मैं इसमें डालूँगी दो चम्मच के करीब इलायची पाउडर। और इसे हल्के हाथों से मिला के रख देना है, बहुत तेज़ नहीं मिलाना है, नहीं तो मलाई से बटर अलग हो जाएगा। और मैंने यहाँ पे ले लिया है चाशनी। मेरे पास चाशनी थी और मैंने उसमें पानी डाल के थोड़ा बॉईल कर लिया है, क्योंकि हमें इसके लिए एक तार या दो तार की चाशनी नहीं चाहिए, आप सिंपल शुगर सिरप भी ले सकते हैं। और इसमें ब्रेड को डिप करके निकाल लेना है सीधे अपने सर्विंग प्लेट में और इसे हमें सोक नहीं करना है चाशनी में। और अब मैं इसमें लगाऊंगी मलाई की एक लेयर।
मैंने सारे ब्रेड में मलाई लगा ली है और ऊपर से हम फिर से ब्रेड को चाशनी में डिप करेंगे और इसके ऊपर से लगा देंगे। तो मैंने सारे ब्रेड लगा लिए हैं और इसके ऊपर मैं गार्निशिंग के लिए मैं डालूँगी पिस्ता। आपके पास कोई भी ड्राई फ्रूट हो आप डाल सकते हैं। बाकियों को मैंने फिर मलाई से फिर से एक लेयर लगा दिया है और इसके ऊपर पिस्ता डालूँगी। आप चाहे तो मैंने दोनों तरीके से दिखा दिया है, आप चाहे तो दोनों तरीके से आप कर सकते हैं। तो लीजिए बनके बड़ी जल्दी से तैयार हो गया है, बहुत ही टेस्टी सुपर बनता है ये। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट में ज़रूर बताइएगा ये कैसी बनी है। Thank you for watching. मिलती हूँ एक नए वीडियो के साथ।